दोस्तों, श्री गणेशाय आयुर्वेद में आप सभी का स्वागत है। आयुर्वेदिक जड़ी बूटी आज हम आप लोगों को बताएंगे ग्यारह रोगों की दवा। जो ग्यारह रोग हैं वो कौन-कौन से हैं, आप वीडियो में बने रहें, वीडियो को पूरा देखें। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी को ज़रूर दबा लें जिससे आप सभी को नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए चलते हैं, जो ग्यारह रोगों की दवा है वो कौन सी दवा है आप लोग देख लीजिए। ये है ग्यारह रोगों को जड़ से ख़त्म करेगी दवा। अब चलते हैं पाँच टंक भीमसैनी कपूर, पाँच टंक भीमसैनी कपूर, पाँच टंक तज, पाँच टंक तज, पाँच टंक कंकोल, पाँच टंक जायफल, पाँच टंक जायफल, पाँच टंक लवंग, सात टंक नागकेसर, आठ टंक पीपली, नौ टंक सौंठ और इन सब के बराबर मिश्री। इन सब का चूर्ण बनाकर एक टंक नेत्र सेवन कराओ तो राजरोग शोष दूर होवेंगे। यही कपूर आदि चूर्ण जुदे जुदे अनुपान से अरुचि, कफ, क्षय, श्वास, कास, गोला, अर्श, बमन और कंठ रोग आदि को नष्ट करता है। जो आप लोग को हमने दवाई बताई है इसी प्रकार से आप थोड़ा सा ले लेना और इसको कूट लेना और कूट के जो हमने आपको बताई है इसी के बराबर जो आप पूरी दवाई को मिला लेते हैं इसी के बराबर आप मिश्री ले लेना। मिश्री को मिला के चूर्ण बन जाएगा और चूर्ण को एक टंक प्रतिदिन सुबह शाम लेके सेवन कराना। और सेवन कराने का आपको हम बता दें, जो ताज़ा पानी होता है, नल का है, कुआं का है, जिसका भी हो, नहीं तो आप ताज़ा पानी नहीं है तो एक बार गरम करके रख लीजिए। गरम करके रखने के बाद में वही पानी थोड़ा सा ये दवाई लेते हैं तो इसका थोड़ा सा पानी, जैसे दवा आपने लिया थोड़ा थोड़ा दवाई लेके और ऊपर से पानी पी लीजिए।
पानी पी लेने के बाद ऐसा ही आपको प्रतिदिन करना है और नहीं आपको ये गर्म करना है, आप लोगों को हम बता दें, और नहीं गर्म करना है तो आप ताज़ा पानी ले लेना। ताज़ा पानी तो आप नलका तो आजकल सबके पास में आजकल समर हैं, समर हैं तो आप ताज़ा पानी खींच लीजिए, और नहीं नल तो आजकल घर घर होंगे। तो आप लोगों को बता दें कि इसका आप लोग दवाई बना लेना और इसी प्रकार से सेवन कराना तो राजरोग, शोष और इसी प्रकार से धीरे धीरे अरुचि, जो आप खाना खाते हैं आपका भोजन नहीं पचता है, कफ, जो लोगों को कफ जमा रहता है गले में, क्षय रोग, श्वास जिसकी सांस ज़्यादा फूलती है, कास जिसे हम खांसी कहते हैं, आप लोग नहीं समझ पाओगे कास किसको कहते हैं, लेकिन जो आयुर्वेदिक के अनुसार है वो कास रोग है और आप हम बोलते हैं खांसी। और गोला, जो आपके पेट में गोला है होता है, जो एकदम दर्द उठता है, जो लोग कहीं कहीं हमने देखा है उसको बोलते हैं बाव गोला की पीर हो रही है। अर्श, अर्श आप लोग नहीं जानते हैं, इसको आप हम बोलते हैं बवासीर। बमन, उल्टी, किसी को भी उल्टी आ रही है तो यही चूरन दे देना, आपकी उल्टी रुक जाएगी। कंठ रोग जो आपको हमने बताए हैं, कंठ रोग के सभी प्रकार के जो कंठ में रोग होते हैं वो सभी चले जाएंगे। आपको भूख नहीं लग रही है, छाले हैं, जो कंठ आदि सभी समस्या है वो ठीक हो जाएगी। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें भैया। वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है और टाइम लगता है, आप लोग वीडियो को देखेंगे अच्छा लगेगा तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना भैया। तो इसलिए आप लोगों से मेरा यही निवेदन है, आप लोग देखेंगे दूसरे भी लोग अमीर भी हैं गरीब भी हैं, तो इस प्रकार से ये जो दवाई है ये आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी, पंसारी की दुकान से ले लेना। कोई भी आपको जानकारी नहीं समझ में आ रही है तो फ़ोन लगा के आप नंबर इसी में लिखा है तो आप देख लेना, नंबर पे कॉल लगा के आप पूछ सकते हैं कि भैया ये दवाई कैसे बनानी है, कैसे लेनी है, तो हम आप लोगों को जानकारी दे देंगे। आप लोग ठीक तो हम भी ठीक। चलिए आज हम आप लोगों को इतना ही बताते हैं, कल फिर इसी प्रकार से आपको वीडियो लेकर आएंगे। आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।